नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में एक नया टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं जो कि हमारा MP GK से ही रिलेटेड है। आज का जो हमारा टॉपिक है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे वह है मध्य प्रदेश की जलवायु। तो इस टॉपिक से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बन सकते हैं उनको आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा और इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए यह जो चैनल है इसको सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। साथ ही जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी जो वीडियो है आप तक इसकी नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की और सबसे पहले जो हमारा पहला क्वेश्चन है इसको यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो आज के इस वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा किस शाखा से होती है। चार ऑप्शन है, बंगाल की खाड़ी, अरब सागर, दोनों शाखाओं से बराबर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है ऑप्शन ए, बंगाल की खाड़ी से जो है मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा होती है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा बंगाल की खाड़ी शाखा से होती है और यही शाखा भारत में सर्वाधिक वर्षा भी आपकी करती है। इस शाखा के बाद मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा अरब सागर की जो शाखा है उसके द्वारा होती है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी रेखा मध्य प्रदेश में जल विभाजक रेखा कहलाती है? तो जो पिचहत्तर सेंटीमीटर वर्षा रेखा है यह मध्य प्रदेश में आपकी जल विभाजक रेखा कहलाती है। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। मध्य प्रदेश में वर्षा का औसत आपका 112 सेंटीमीटर है। पूर्व और पश्चिम मध्य प्रदेश के मध्य स्थित पिचहत्तर सेंटीमीटर वर्षा रेखा को मध्य प्रदेश की जल विभाजक रेखा भी आपका कहा जाता है, जो कि प्रदेश के सीधी, जबलपुर तथा सिवनी जिले से आपकी गुजरती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश किस प्रकार की जलवायु वाला प्रदेश है? तो मध्य प्रदेश जो हमारा है वह उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु वाला आपका प्रदेश है, यानी कि ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। मध्य प्रदेश भारत के मध्य में स्थित होने के कारण मानसूनी जलवायु की सभी विशेष विशेषताओं को जो है अपने में समेटे हुए हैं, लेकिन साथ ही उष्णकटिबंधीय जलवायु की विशेषता को भी अपने साथ लिए हुए हैं। अतः प्रदेश की जलवायु को उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु कहना ज़्यादा उचित होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए कि मध्य प्रदेश की जलवायु को उष्णकटिबंधीय स्वरूप प्रदान करने में कौन उत्तरदायी है? तो जो कर्क रेखा है यह जो है मध्य प्रदेश की जलवायु को उष्णकटिबंधीय स्वरूप प्रदान करने में आपके ज़्यादा उत्तरदायी है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश को मानसूनी जलवायु का जो स्वरूप है वह प्रदान करने में जो कौन ज़्यादा उत्तरदायी है, तो वो दक्षिण पश्चिम से आने वाला मानसून मध्य प्रदेश को मानसूनी जलवायु स्वरूप प्रदान करने में ज़्यादा उत्तरदायी है। लेकिन क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि मध्य प्रदेश को उष्णकटिबंधीय स्वरूप प्रदान करने में कौन ज़्यादा उत्तरदायी है, तो जो कर्क रेखा है वह यहाँ पर ज़्यादा उत्तरदायी है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा देख लेते हैं कि जलवायु के आधार पर मध्य प्रदेश को कितने भागों में आपका बांटा गया है, तो इसका ऑप्शन आपका बनता है ऑप्शन बी, यानी कि मध्य प्रदेश को चार भागों में आपका बांटा गया है जलवायु के आधार पर।
चार भाग कौन कौन से हैं यहाँ पर आप देख लीजिए। पहला है उत्तर का मैदान, दूसरा आपका है यहाँ पर है विंध्याचल का पहाड़ी भाग, तीसरा यहाँ पर है नर्मदा की घाटी और चौथा है आपका यहाँ पर मालवा का पठार। तो इस प्रकार जो मध्य प्रदेश को जो है मानसूनी जलवायु वाला प्रदेश है और जलवायु के आधार पर मध्य प्रदेश को आपका चार भागों में विभाजित किया गया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि इस क्षेत्र में यानी कि दिए गए किस क्षेत्र में ग्रीष्म ऋतु में अत्यधिक गर्मी तथा सर्दी में आपकी साधारण ठंड यहाँ पर पड़ती है। चार ऑप्शन है उत्तर का मैदान, विंध्याचल का पहाड़ी भाग, नर्मदा की घाटी या मालवा का पठार। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है जो आपके नर्मदा की घाटी है। यहाँ पर ग्रीष्म ऋतु में तो अत्यधिक गर्मी आपकी पड़ती है, लेकिन सर्दी में आपके साधारण ठंड ही यहाँ पर पड़ती है। नर्मदा घाटी क्षेत्र के निकट से कर्क रेखा के गुजरने से ग्रीष्म ऋतु में यहाँ अत्यधिक गर्मी पड़ती है तथा शीत ऋतु में साधारण ठंड आपकी पड़ती है। यह घाटी विंध्याचल तथा सतपुड़ा पर्वत के मध्य आपकी स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र की जलवायु को सम जलवायु आपका यहाँ पर कहा जाता है। चार ऑप्शन है मालवा का पठार, उत्तर का मैदान, विंध्याचल का मैदानी भाग या नर्मदा की घाटी। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है ऑप्शन है मालवा का जो पठार है, यहाँ की जल जो जलवायु है उसको सम जलवायु वाला क्षेत्र आपका कहा जाता है। सम जलवायु किस क्षेत्र को कहा जाता है या सम जलवायु आपकी क्या होती है? तो ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर कि गर्मी के दिनों में ना तो अधिक गर्मी पड़ती है और सर्दियों के दिनों में ना तो अधिक ठंड आपकी पड़ती है। इस प्रकार की जलवायु जहाँ पर होती है उस क्षेत्र की जलवायु को सम जलवायु वाला क्षेत्र कहा जाता है। और इस प्रकार का क्षेत्र हमारा मध्य प्रदेश में कौन सा है? तो मध्य प्रदेश में जो मालवा का पठार है, इसी प्रकार की जलवायु जो है अपने में लिए हुए है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश में ऋतुओं को अन्य नाम से भी जाना जाता है। चार ऑप्शन है यूनाला, चौमासा, सियाला या उपरोक्त सभी। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी नामों से मध्य प्रदेश में ऋतुओं को आपका जाना जाता है। मध्य प्रदेश में तीन ऋतुएं आपकी पाई जाती है। ग्रीष्म ऋतु जिसे यूनाला कहते हैं, वर्षा ऋतु जिसे कि चौमासा कहा जाता है, वहीं मध्य प्रदेश में जो शीत ऋतु होती है उसको सियाला के नाम से आपका जाना जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि सूर्य का उत्तरायण होने से प्रदेश में क्या परिवर्तन होगा। देखिए उत्तरायण यहाँ पर एक शब्द आया है तो इससे जुड़ी कुछ जानकारी सबसे पहले आपको यहाँ पर बता देते हैं। जो सूर्य है आपका कब से जो है उत्तरायण होना स्टार्ट करता है, तो 21 मार्च से जो है आपका उत्तरायण होता है। तो यहाँ पर उत्तरायण से आपका तात्पर्य क्या है कि यहाँ पर उत्तरायण से आपका तात्पर्य होता है कि इसके पहले जो है जो सूर्य की किरणें हैं आपकी भूमध्य रेखा पर सीधी पड़ती है, और उत्तरायण से यहाँ पर तात्पर्य कि जो सूर्य की किरणें हैं भूमध्य रेखा से जो है आपकी कर्क रेखा की ओर जा, जा, जाने लगती है। यानी कि उत्तरायण से तात्पर्य होता है कि जो सूर्य की किरणें पहले आपकी भूमध्य रेखा पर सीधी पड़ रही थी वह जो है भूमध्य रेखा पर सीधी न पड़कर कर्क रेखा की ओर जो है आपकी बढ़ती है। तो इस प्रकार की जो स्थिति उत्पन्न होती है या इस प्रकार की जो प्रक्रिया होती है उसको आपका उत्तरायण कहते हैं। तो यह 21 मार्च से जो है सूर्य अपना उत्तरायण स्टार्ट करता है। तो उत्तरायण होने से प्रदेश में या मध्य प्रदेश में क्या परिवर्तन होगा?
तो जो तापमान होता है उसमें आपकी वृद्धि हो जाती है, क्योंकि अब जो सूर्य की जो किरणें हैं भूमध्य रेखा पर सीधी न पड़कर कर, कर्क रेखा पर आपकी सीधी पड़ती है और चूंकि कर्क रेखा हमारे मध्य प्रदेश से होकर गुजरती है, इसलिए अगर सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर अधिक पड़ती है तो सामान्य सी बात है कि मध्य प्रदेश में जो है गर्मी आपकी बढ़ेगी और गर्मी बढ़ेगी तो तापमान में भी आपकी वृद्धि संभव है। तो ऑप्शन ए जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। 21 मार्च को सूर्य उत्तरायण होने लगता है, जिससे उत्तरी गोलार्ध में तापमान आपका बढ़ने लगता है। इससे उत्तरी उत्तरी मध्य प्रदेश में तापमान जो है आपका शीघ्रता से बढ़ता है। मुख्यतः ग्वालियर, मुरैना, दतिया में तापमान आपका अधिक हो जाता है, परंतु दक्षिणी मध्य प्रदेश में अपेक्षाकृत जो है आपकी कम गर्मी पड़ती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि सूर्य की किरणें किस रेखा पर लंबवत पड़ने से मध्य प्रदेश में अधिक गर्मी आपके पड़ती है। अभी हमने डिस्कस किया कर्क रेखा पर जो है इसकी जो किरणें हैं लंबवत पड़ने से प्रदेश में अधिक गर्मी जो है आपके यहाँ पर पड़ती है। कर्क रेखा मध्य प्रदेश के कितने जिलों से होकर गुजरती है? तो यह जो है मध्य प्रदेश के आपके चौदह जिलों से होकर गुजरती है। साथ ही एक और जानकारी याद रखिएगा कि यह जो है आगर मालवा से होकर अब गुजरने लगी है। पहले यह जो है शाजापुर जिले से होकर गुजरती थी, चूँकि जब से जब आगर मालवा बना तो यह जो कर्क रेखा है यह आगर मालवा से गुजरने लगी और पहले शाजापुर से आपकी गुजरती थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश में अधिकतम तापमान वाला स्थल कौन सा है। चार ऑप्शन है, ग्वालियर, दतिया, गंज बासोदा या बीना। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन सी, गंज बासोदा जो है मध्य प्रदेश में अधिक तापमान वाला स्थान है। और यह कहाँ पर स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में आपका स्थित है। और यहाँ पर सर्वाधिक तापमान आपका कब रिकॉर्ड किया गया? तो 1995 में यहाँ पर जो है आपका सर्वाधिक तापमान जो है रिकॉर्ड किया गया था। और कितना किया गया? तो लगभग आपका 49 डिग्री सेल्सियस जो है आपका यहाँ पर रिकॉर्ड किया गया था। इसके बाद भी यानी कि इससे ज़्यादा भी जो तापमान है आपका बड़वानी में जो है रिकॉर्ड कर दिया गया है, लेकिन आधिकारिक तौर पर जो है अभी भी जो है आपका गंज बासोदा का ही माना जा रहा है। इसलिए अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो गंज बासोदा ही जो है हमारा राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि किस माह के समूह को प्रदेश में द्वितीय गर्मी ऋतु भी आपका कहा जाता है। चार ऑप्शन है, जून जुलाई, जुलाई अगस्त, अगस्त सितंबर या सितंबर अक्टूबर। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है सितंबर अक्टूबर के जो माह है इनको प्रदेश में द्वितीय गर्मी के नाम से आपका जाना जाता है, क्योंकि जो गर्मी हमें मार्च अप्रैल मई के महीने में महसूस होती है उससे थोड़ी सी कम जो है हमें सितंबर अक्टूबर के माह में भी जो है यहाँ पर महसूस होती है, इसलिए इसको जो है द्वितीय गर्मी ऋतु भी आपका कहा जाता है। यहाँ पर जो है तापमान में हल्की सी वृद्धि होती है, इसलिए हमें ऐसा महसूस होता है कि जो गर्मी का मौसम था वह आ गया है, इसलिए जो है इसे द्वितीय गर्मी भी आपका कहा जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा किस स्थान पर होती है? तो यह जो है आपके मध्य प्रदेश का एक हिल स्टेशन है पंचमढ़ी, वहाँ पर जो है आपकी सर्वाधिक वर्षा होती है। और कितनी होती है? तो एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर जो है आपकी होती है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि होशंगाबाद जो पंचमढ़ी है आपका किस संभाग के अंतर्गत आता है? तो यह मध्य प्रदेश के होशंगाबाद संभाग के अंतर्गत आता है। और जिला भी अगर पूछ लिया जाए तो वह भी आपका होशंगाबाद जिला ही है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि निम्नलिखित जिला समूह में से कौन सा निम्न वर्षा वाले क्षेत्र के अंतर्गत आपका आता है। तो देखिए रीवा, सतना, सीधी यह तो आपका जिला यहाँ पर नहीं आएगा। भिंड, मुरैना और ग्वालियर यह जो है आपका राइट आंसर यहाँ पर बनता है कि भिंड, मुरैना और ग्वालियर वाला जो जिला समूह है आपका निम्न वर्षा वाले क्षेत्रों के अंतर्गत आता है, जबकि बालाघाट, सिवनी और छिंदवाड़ा जो है आपका सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्रों के अंतर्गत आता है। तो मध्य प्रदेश के भिंड, मुरैना, ग्वालियर, श्योपुर, नीमच, मंदसौर, रतलाम, शिवपुरी आदि जिले जो है निम्न वर्षा वाले क्षेत्र के अंतर्गत आपके आते हैं, जबकि रीवा, सतना, सीधी औसत से कम वर्षा वाले तथा बालाघाट, सिवनी, छिंदवाड़ा जिले औसत से अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों के अंतर्गत आपके आते हैं। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में वर्षा के औसत के संबंध में सही कथनों को आप छाटिए। तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है कि पिचहत्तर सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्र निम्न वर्षा का क्षेत्र आपके बनते हैं, तो यह भी हमारा सही जवाब है। अगला है कि पिचहत्तर से सौ सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों से कम वर्षा का क्षेत्र है, यह भी जो है आपका सही जवाब बनता है। वहीं अगला है कि सौ सेंटीमीटर वर्षा मध्य प्रदेश की औसत वर्षा है, तो यह जो ऑप्शन है हमारा गलत बनता है। और जो चौथा ऑप्शन है कि एक सौ पचास, सॉरी, एक सौ पच्चीस से एक सौ पचास सेंटीमीटर वर्षा अधिक वर्षा का क्षेत्र है, तो यह भी हमारा राइट आंसर बनता है। यानी कि ऑप्शन सी जो है हमारा गलत आंसर है, यानी कि ए, बी और सी जो है यहाँ पर राइट आंसर बनते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है। क्वेश्चन इस प्रकार से होना चाहिए था कि मध्य प्रदेश में वर्षा के औसत के संबंध में गलत कथन जो है सही की जगह अगर एक वर्ड लिख देते हैं गलत कथन को छाटी है, तो ऑप्शन सी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बन जाएगा। तो इस क्वेश्चन को जो है आप इस प्रकार से ले सकते हैं कि मध्य प्रदेश में वर्षा के औसत के संबंध में गलत कथन को छाती छाटी है। तो मध्य प्रदेश के वर्षा आधारित विभाजन के संबंध में विकल्प तीन को छोड़कर उपरोक्त तीनों कथन आपके सही है, जबकि मध्य प्रदेश की औसत वर्षा आपकी 112 सेंटीमीटर है। निम्न वर्षा के क्षेत्र में प्रदेश की सबसे कम वर्षा वाला स्थान तथा औसत से अधिक वर्षा वाले क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा वाले स्थान जो है आपके आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर जो कि सोलहवें नंबर का है कि मध्य प्रदेश का न्यूनतम वर्षा वाला स्थान आपका कौन सा है। चार ऑप्शन है नीमच, ग्वालियर, भिंड या मुरैना। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है भिंड जो है प्रदेश में आपका न्यूनतम वर्षा वाला क्षेत्र है। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। प्रदेश के वो की वार्षिक वर्षा का जो औसत है आपका 112 सेंटीमीटर है और सबसे अधिक वर्षा जो है आपकी पंचमढ़ी में एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर के लगभग होती है तथा प्रदेश के भिंड में सबसे कम वर्षा पचपन सेंटीमीटर आपकी होती है। तो सर्वाधिक वर्षा आपकी पंचमढ़ी में होती है, एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर होती है और सबसे कम वर्षा जो है आपकी कहाँ पर होती है तो भिंड जिले में होती है और कितनी होती है तो पचपन सेंटीमीटर आपकी होती है। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में शीत ऋतु ऋतु में लौटने वाले मानसून से होने वाली वर्षा को क्या कहा जाता है। चार ऑप्शन है पाला, माउठा, ओला या सियाला। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है माउठा जो है इसको माउठा के नाम से जाना जाता है। शीत ऋतु में कोहरा, सूखा मौसम, सूखा मौसम, स्वच्छ आकाश, तापमान में गिरावट, वायु की मंद गति के साथ शीत ऋतु में वर्षा और पाला भी जो है आपका पड़ता है। मध्य प्रदेश में शीत ऋतु में लौटने वाले मानसून से होने वाली वर्षा को जो है आपका माउठा भी कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश में ऋतु संबंधी जानकारी जुटाने वाली वेधशाला आपके कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन है इंदौर, भोपाल, पचमढ़ी या शिवपुरी। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है इंदौर में जो है आपका ऋतु संबंधी जानकारी जुटाने वाली वेधशाला आपकी स्थित है। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन जो कि 19वें नंबर का है कि मध्य प्रदेश का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान किस पठार में अवस्थित है? चार ऑप्शन है मालवा का पठार, नर्मदा का पठार, सतपुड़ा मैकाल श्रेणी या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आपका जो सही जो सही जवाब बनता है वह बनता है ऑप्शन सी सतपुड़ा मैकाल श्रेणी, यानी कि ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान यानी कि किसकी बात हो रही है, तो यहाँ पर पचमढ़ी की बात हो रही है। तो कहाँ पर स्थित है, तो ये आपका होशंगाबाद जिले में स्थित है और होशंगाबाद जिला सतपुड़ा मैकाल श्रेणी के अंतर्गत आपका आता है। तो मध्य प्रदेश का सर्वाधिक वर्षा एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर वाला स्थान पचमढ़ी जो है महादेव पहाड़ी है, पहाड़ी पर जो है स्थित है, जो सतपुड़ा की मैकाल श्रेणी में आपका अवस्थित है। अतः पठारों में सर्वाधिक वर्षा वाला पठार सतपुड़ा मैकाल श्रेणी का पठार है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश में दैनिक तापांतर किस माह में सर्वाधिक होता है। चार ऑप्शन है मार्च, अप्रैल, मई या जून। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है मार्च माह में दैनिक तापांतर जो है आपका सर्वाधिक होता है। देख लीजिए इससे जुड़ी और कुछ और जानकारी। मध्य प्रदेश मानसूनी जलवायु वाला प्रदेश है। यहाँ पर पाई जाने वाली ऋतु में तापमान की भी जो है भिन्नता पाई जाती है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक तापमान मई माह में तथा सबसे कम जनवरी माह में होता है, लेकिन सर्वाधिक दैनिक तापांतर यहाँ पर पूछा गया है, यानी कि दिन के दिन और रात के ताप का अंतर मार्च माह में सर्वाधिक पाया जाता है। दैनिक तापांतर का यहाँ पर तात्पर्य है कि दिन का तापमान और जो रात का तापमान होता है इन दोनों में कितना अंतर किस माह में सर्वाधिक होता है, तो यह आपके मार्च माह में सर्वाधिक होता है। चलिए देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन के निम्न में से मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में दोनों मानसूनों से वर्षा होती है। चार ऑप्शन है नर्मदा घाटी, मालवा का पठार, विंध्य प्रदेश या उपरोक्त सभी। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन सी, विंध्य प्रदेश में आपका जो है दोनों मानसूनों से, यानी कि जो अरब सागर की शाखा है और बंगाल की खाड़ी की जो शाखा है, इन दोनों से वर्षा विंध्य प्रदेश में आपकी होती है। मध्य प्रदेश में मध्य जून से सितंबर तक वर्षा होती है। मध्य प्रदेश के विंध्य प्रदेश में अरब सागर तथा बंगाल की खाड़ी दोनों मानसूनों के द्वारा जो है आपकी वर्षा होती है। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के सर्वाधिक वर्षा वाले जिले युग्मों को पहचानी है। चार जो जिले युग्म है हमें यहाँ पर दिए गए हैं। पहला है भिंड मुरैना, तो यह तो जो है आपका सबसे कम वर्षा वाला जिला युग्म हो गया। दूसरा है मंडला और बालाघाट, तो यह जो दूसरा ऑप्शन है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। चलिए देख लीजिए इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। मध्य प्रदेश में अधिकांश वर्षा दक्षिण पश्चिमी मानसून के द्वारा होती है। प्रदेश के दक्षिणी जिलों छिंदवाड़ा, बालाघाट, मंडला में सर्वाधिक वर्षा होती है। वहीं ग्वालियर, भिंड, मुरैना और शिवपुरी प्रदेश के कम वर्षा वाले क्षेत्र आपके यहाँ पर है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश में वार्षिक वर्षा औसत वर्षा है। चार ऑप्शन है, सौ से एक सौ पच्चीस सेंटीमीटर, पचास से पचास सेंटीमीटर से कम और पचास से सौ सेंटीमीटर या एक हज़ार दो मिलीमीटर। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है सौ से एक सौ पच्चीस सेंटीमीटर जो है मध्य प्रदेश में आपकी वार्षिक औसत वर्षा है, यानी कि इसके बीच में ही वर्षा होती है। और अगर एग्जैक्ट आपसे पूछा जाए तो एक सौ बारह सेंटीमीटर जो है मध्य प्रदेश की आपकी औसत वार्षिक वर्षा है। चलिए देखते हैं हमारा यहाँ पर अगला क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश की जलवायु कैसी है। चार ऑप्शन है, मानसूनी जलवायु, शुष्क जलवायु, गर्म और शुष्क जलवायु या ठंडी जलवायु। तो मध्य प्रदेश की जो जलवायु है आपकी मानसूनी जलवायु है। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा वर्षा किससे होती है? चार ऑप्शन है, दक्षिणी मानसून, दक्षिण पूर्वी मानसून, दक्षिण पश्चिम मानसून या उपरोक्त सभी। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है दक्षिण पश्चिम मानसून से मध्य प्रदेश में जो है आपकी सर्वाधिक वर्षा होती है। मध्य प्रदेश की जलवायु मानसूनी प्रकार की है। यहाँ पर प्रदेश के अरब सागर तथा बंगाल की खाड़ी दोनों मानसून से वर्षा होती है। सर्वाधिक वर्षा दक्षिण पश्चिम मानसून से आपकी होती है। प्रदेश में मध्य जून से लेकर सितंबर तक जो है वर्षा होती है। दक्षिण पश्चिम मानसून से प्राप्त होने वाली वर्षा प्रदेश की जलवायु को मानसूनी जलवायु का स्वरूप जो है आपका प्रदान करती है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में आपका बांटा गया है? तो मध्य प्रदेश को आपका जो है सॉरी ऑप्शन सी यानी कि तेरह जलवायु क्षेत्रों में जो है आपका बांटा गया है। ऑप्शन सी जो है हमारा यहाँ पर राइट, सॉरी ऑप्शन जो डी है यानी कि ग्यारह कृषि जलवायु क्षेत्रों में जो है आपका यहाँ पर बांटा गया है। ऑप्शन डी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश को 11 कृषि जलवायु क्षेत्रों में जो है आपका बांटा गया है, जो कि इस प्रकार है। पहला है छत्तीसगढ़ का मैदान, दूसरा है छत्तीसगढ़ का उत्तरी पहाड़ी क्षेत्र, तीसरा है कैमूर पठार एवं सतपुड़ा पहाड़ी क्षेत्र, चौथा मध्य नर्मदा घाटी, पांचवा विंध्य पर्वत क्षेत्र, छठवां है ग्रिड क्षेत्र, सातवां बुंदेलखंड क्षेत्र, आठवां सतपुड़ा पठार, नौवां है मालवा का पठार, दसवां है निमाड़ मैदान और ग्यारहवां है आपका झाबुआ पहाड़ी क्षेत्र। है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश में कितने प्रकार की ऋतुएं पाई जाती है? तो मध्य प्रदेश में आपके तीन प्रकार की ऋतुएं पाई जाती है। ऑप्शन भी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश की जलवायु मानसूनी जलवायु है, जिसके अनुसार प्रदेश में तीन ऋतु है। ग्रीष्म, वर्षा तथा शीत ऋतु आपकी पाई जाती है। ग्रीष्म ऋतु जो कि आपकी मार्च से जून तक होती है, वर्षा ऋतु जो कि जून से अक्टूबर तक होती है और शीत ऋतु जो कि अक्टूबर से मार्च तक आपकी पाई जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि तापक्रम के आधार पर मध्य प्रदेश का अधिकांश भाग किस तापीय वर्ग में आता है? अतितापीय यानी कि सर्वाधिक तापीय, यहाँ पर सर्वाधिक ताप होता है, मध्य तापीय, सूक्ष्म तापीय या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन ए जो है अतितापीय क्षेत्र के अंतर्गत जो है हमारा आता है, राइट आंसर बनता है। चूंकि मध्य प्रदेश जो है कर्क रेखा जो है यहाँ से होकर गुजरती है और कर्क रेखा जब कर्क रेखा पर जब सूर्य की किरणें आपके लंबवत पड़ती है तो मध्य प्रदेश में जो है सर्वाधिक गर्मी पड़ती है, इसलिए मध्य प्रदेश जो है आपका अतितापीय वाले क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तापक्रम के आधार पर मध्य प्रदेश का अधिकांश भाग अतितापीय वर्ग में आता है। मार्च में सूर्य के उत्तरायण होते ही संपूर्ण मध्य प्रदेश में तापमान आपका बढ़ने लगता है, किंतु उसका वितरण असमान होता है। इस समय मध्य प्रदेश के उत्तरी भागों में औसत तापमान अधिक बढ़ता जाता है। उत्तरी भागों में मई का औसत मासिक तापमान बयालीस डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर तक जो है आपका पहुंच जाता है। तो इसलिए हमारा ऑप्शन ए जो है राइट आंसर बनता है। इसी के साथ हमारा आज का ये जो टॉपिक था मध्य प्रदेश की जलवायु, यह जो है हमारा यहाँ पर कंप्लीट होता है और इससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बन सकते थे वह यहाँ पर आपके कवर करा दिए गए हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। साथ ही अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और इसी प्रकार के वीडियो अगर आप डेली चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much.